आओ होली कुछ ऐसे मनाएं, आओ होली कुछ ऐसे मनाएं, कुछ मैं तेरे रंग लगाऊं, कुछ तो मेरे रंग में घुल जाए। आओ होली कुछ ऐसे मनाएं, आओ होली कुछ ऐसे मनाएं कि मैं तेरी मुस्कुराहटें चुरा लूं, कुछ तू मेरे साथ मुस्कुराए। आओ होली कुछ ऐसे मनाएं, आओ होली कुछ ऐसे मनाएं, रंग भेद भेद भाव धर्म से उठकर एक ही सुर गुनगुनाए। आओ होली कुछ ऐसे मनाएं। दोस्तों, होली की ढेरों शुभकामनाएं और एक बार फिर मैं आपको careerCouchwithshubhankar पर फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हमारे साथ हैं dr Mukul Srivastava, जो कि प्रोफेसर और विभागाध्यक्ष हैं पत्रकारिता एवं जनसंचार विभाग lucknow विश्वविद्यालय में। पिछले 23 वर्ष से पत्रकारिता शिक्षण में ये संलग्न हैं। ये अब तक 9 पुस्तकें लिख चुके हैं। इसके अतिरिक्त 3 किताबों का अनुवाद भी किया है, जिसमें नोबेल पुरस्कार विजेता वी एस नायपॉल का प्रसिद्ध पुस्तक एन एरिया ऑफ डार्कनेस और इन्फोसिस फाउंडेशन की अध्यक्षा पद्मश्री श्रीमती सुधा मूर्ति की पुस्तक जीवन की खट्टी मीठी प्रेरक कहानियां भी शामिल हैं। डॉक्टर श्रीवास्तव की पहली पुस्तक मानवाधिकार और मीडिया को मानवाधिकार आयोग का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ है। डॉक्टर श्रीवास्तव की किताब यायावरी की कहानियां लौट के बताता हूं को उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का निर्मल वर्मा पुरस्कार 2019 में प्राप्त हुआ। फेक न्यूज को पहचानने के लिए आपको गूगल से प्रशिक्षण मिला है और इस कला को आगे पहुंचाने के लिए आप देश भर में कार्यशालाएं चलाते रहते हैं। इटली, अमेरिका और इंग्लैंड का विदेश का दौरा कर चुके हैं। इन्होंने ख्यातिबद्ध हिंदी राष्ट्रीय दैनिक संपादक के पेज पर इनके छपते रहते हैं, जिसमें आईनेक्स्ट, दैनिक जागरण, हिंदुस्तान, अमर उजाला, राष्ट्रीय सहारा, जनसत्ता, नवभारत टाइम्स जैसे अखबार शामिल हैं। डिजिटल स्टोरी टेलिंग में ये इन्होंने एक फिल्म बनाई जिसके नाम, जिसका नाम था सीधी बात नो बकवास। उसको अमेरिका की ह्यूस्टन यूनिवर्सिटी से सराहना भी प्राप्त हुआ। तो आइए बात करते हैं dr Mukul Srivastava जी से। डॉक्टर साहब, prime tv के इस चैनल पे careerCouchwithshubhankar पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आप इतने वर्षों से lucknowuniversity के साथ जुड़े हुए हैं, आप HOD हैं वहाँ के मास कॉम एंड journalism डिपार्टमेंट के। पहले तो बताइए सफ़र कैसा रहा आपका?
ये सफ़र कुछ खट्टा कुछ मीठा रहा, जैसे हमारी आपकी ज़िंदगी है। वो कहते हैं ना कि जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह शाम। तो मंजिल से ज़्यादा सफ़र का मज़ा लेने की आदत रही है और सफ़र का मज़ा ले रहे हैं।
<laughs> बिल्कुल सही बात है, सफ़र का मज़ा ले रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहब, इस दौरान में आपने बहुत से अपने छात्रों को आगे बढ़ते देखा होगा। आपके कई छात्र आज कई बड़े-बड़े चैनलों में आज शरीक हो चुके हैं, वो वहाँ पे अपना एक सक्सेसफुल करियर बना रहे हैं। डॉक्टर साहब, आज के दिन में अगर आपसे मैं पूछूं कि ये मासकॉम का जो जर्नी है, ये जो करियर है, ये कैसा है, कितना ल्यूक्रेटिव है?
देखिए, ये तो मामला बड़ा मुश्किल सवाल है। मुश्किल सवाल इसलिए है कि आपका परसेप्शन कैसा है या आप क्या सोच करके इस फील्ड में आ रहे हैं, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट मामला है। जैसे ये सारा का सारा खेल है एक्सप्रेशन का या अभिव्यक्ति का। आपने जिस काव्यात्मक तरीके से होली की शुभकामनाएं दी, आप उसे एक लाइन में भी कह सकते थे कि भाई होली की शुभकामनाएं, लेकिन फिर वो अंदाज़े बयां का क्या होता। जब गालिब साहब ने कहा कि हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां और, तो जो ये जो कॉन्फिडेंस था कि भाई गालिब हर चीज़ को एक नए नज़रिए से देख रहे हैं। तो अगर आपके पास एक दृष्टि है, एक सोच है, और अगर आपको लगता है कि इसे दुनिया के साथ बांटा जाना चाहिए तो आप आइए। लेकिन अगर आप नौकरी करने आ रहे हैं तो मेरे ख्याल से फिर बहुत सारी नौकरियां अब तो आ गई हैं, तरह-तरह की। आप सिंपल गूगल करेंगे तो पता नहीं हज़ारों लाखों नौकरियां दिखाएंगी। आप एक 10 से 5 की नौकरी करना चाहते हैं, आप सोचते हैं कि शाम को जो है आप आराम से घूमते हुए 5 बजे ऑफिस छोड़ देंगे और 6 बजे तक घर पहुंच जाएंगे। ये अगर आपकी सोच है कि एक, एक शांत जीवन मिलने वाला है आपको, तो नहीं, ये फील्ड आपके लिए नहीं है। हाँ, पर अगर आप इतिहास बनते हुए देखना चाहते हैं, आप उन लम्हों के साक्षी होना चाहते हैं जिनके कारण दुनिया हमेशा हमेशा के लिए बदल गई, हमारी सबकी ज़िंदगियों पर उनका असर पड़ा, तो ज़रूर इस फील्ड में आइए और ये आपको कमाल का अनुभव देने वाली है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है पैशन। क्या आप पैशनेट हैं?
बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब। हर एक लाइन की तरह दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि किसी भी फील्ड में जाने के लिए पैशन की बहुत आवश्यकता होती है। हम लोग खुद से सोच लेते हैं डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, पत्रकार बनना है, लेकिन क्या उसके लिए वाकई हमारे अंदर वो जज्बा है, वो जो लालच होती है आगे बढ़ने की, वो जो लोभ होता है, जो भूख होती है, वो है कि नहीं है? डॉक्टर साहब, इन्हीं चीज़ों के चलते मैं कुछ चीज़ जानना चाहूँगा। जो करिकुलम है, ये जो मासकॉम और journalism का, क्या वक्त के चलते इसको भी आपने बदलते देखा होगा? कुछ चीज़ें नई आई, कुछ ये, या अभी भी हम उसी पुराने ढर्रे से चल रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी तो बढ़ता जा रहा है आगे।
जब हम लोग इस विषय के विद्यार्थी के रूप में आए थे तो मैनुअल कंपोजिंग का ज़माना था अखबारों में, और कंप्यूटर्स आने शुरू ही हुए थे। और आज मैनुअल कंपोजिंग की तो बात छोड़िए, कंप्यूटर्स ही बहुत कुछ आगे आ गया। अब तो एआई का ज़माना आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत सारे काम जो हैं अब वो मशीनें करने लग गई हैं, वहाँ इंसानों की ज़रूरत नहीं है। तो जिस हिसाब से तकनीक बदली, समाज बदला और दुनिया बदली, उसी हिसाब से कोर्स करिकुलम भी बदला। तो और उसी हिसाब से हम सबकी ज़िंदगियाँ भी बदल रही हैं।
डॉक्टर साहब, अब जो कोर्सेज जैसे चल रही हैं, जिस प्रकार से अब स्टूडेंट्स बढ़ रहे हैं, तो पिछले कुछ दरमियान में आपने क्या देखा, क्या संख्या बढ़ रही है या घट रही है? ये जो मास कॉम की तरफ रुझान जो है उसको आप बढ़ता हुआ देख रहे हैं कि घटता हुआ देख रहे हैं, कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, हाँ, अब आपने ये सवाल पूछ लिया तो मैं अपना दर्द साझा करना चाहता हूँ दर्शकों से कि संख्या तो बहुत बढ़ रही है। मतलब अगर पहले lucknow शहर की अगर हम बात करें और सरकारी और निजी सारे विश्वविद्यालयों को जोड़ लें तो 14 विश्वविद्यालय हैं, दूरस्थ शिक्षा वालों को भी जोड़ लें, जो पत्रकारिता में एमए या, या जिसे बोलें कि पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री दे रहे हैं, और करीब हज़ार डेढ़ हज़ार बच्चे हर साल निकल रहे हैं, लेकिन उनको नौकरियां नहीं मिल रही। नौकरियां क्यों नहीं मिल रही हैं? क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने आप को इस करियर के लायक तैयार नहीं किया। ये एक सबसे बड़ी बात है कि जब वो क्लास करने आते हैं तो हमारा काम है उन्हें दिशा निर्देश देना और भविष्य के लिए तैयार करना, लेकिन जो बेसिक चीज़ है, जो मेहनत है, वो आपको करनी है। टैलेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है आपका एटीट्यूड। अब आप आए हैं journalism एंड masscommunication का कोर्स करने, सूचना संचार समाचार की दुनिया में अपने नाम का तहलका मचाने, लेकिन आपको लगता है कि 5 बजे के बाद अंधेरा हो जाएगा, पापा डांटेंगे, तो रहने दीजिए, फिर फिर कोई और कोर्स कर लीजिए, कहीं और कोचिंग वोचिंग कर लीजिए। अगर आप, आपको किताबें पढ़ने का शौक नहीं और किसी ने कह दिया कि यार तुम बोलते बहुत अच्छा हो, तो आप कब तक बोलेंगे और आपकी वही बात लोग कब तक सुनेंगे? तो जब तक आप नया नहीं डिलीवर करेंगे, वो वही वाली बात है कि अंदाजे बयां। अब अगर आपका अंदाजे बयां यूनिक नहीं है तो लोग आपको क्यों सुनेंगे? हम लोग भारत के, मैं जब भी हर किसी विश्वविद्यालय में किसी वर्कशॉप या लेक्चर देने जाता हूँ तो मैं एक सवाल पूछता हूँ कि भाई बताओ यहाँ कितने लोगों के यूट्यूब चैनल हैं, और वो 50% हाथ खड़े हो जाते हैं। <laughs> मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई अगर आप ये यूट्यूब चैनल ना बनाते तो कौन सी दुनिया ख़त्म हो जाती, आफत आ जाती? भाई आपने यूट्यूब, आपने देखा
लेकिन डॉक्टर साहब माफ़ करिएगा, लेकिन चलन भी आजकल वो यूट्यूब चैनल का है। ये तो दरमियान वही है, आज के दिन में कुछ भी पूछिए तो आप भी फट से यूट्यूब चैनल तुरंत आप ढूंढना शुरू कर देते हैं, तो बच्चे कहाँ से गलत हैं?
नहीं नहीं, यूट्यूब चैनल आप बनाइए, बिल्कुल बनाइए, लेकिन उसके पहले की तैयारी तो कीजिए कि भाई जब लाखों करोड़ों उसी विधा में उसी विषय पर यूट्यूब चैनल है तो आपका यूट्यूब चैनल क्या नई वैल्यू ऐड करने जा रहा है, कंटेंट के लेवल पर, पिक्चर्स के लेवल पर। ये जो सबसे बड़ी बात है कि हम ये सब नहीं सोचते। ये होती ना कि जैसे कि आप जब कोई चैनल लॉन्च होता है तो एक प्री मार्केट, प्री जो मार्केट टेस्टिंग होती है उसकी। तो ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम यूट्यूब चैनल ला रहे हैं तो वो भीड़ में खो जाएगा या एक नया मकाम बनाएगा, और उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप पहले ज़हनी तौर पर तैयार हो। हम सब बोलना चाहते हैं, बोले जा रहे हैं। देख, देख एक इस मनोवृत्ति से भी निकलना होगा कि पत्रकारिता एवं जनसंचार में ज़्यादातर बच्चे आते हैं तो उन्हें लगता है कि साहब इसमें मेहनत नहीं, बोलना है बोल देंगे, लिखना है लिख, हाँ, लिख देंगे कुछ भी बोल के। लेकिन आप अगर इस सोच के साथ आ रहे हैं तो लाखों करोड़ों लोग बोल रहे हैं, लाखों करोड़ों यूट्यूब चैनल हैं, फिर आप, आप कहाँ से उसमें खप पाएंगे? वो सीनियर भी हैं आपसे, आपको तो बहुत टाइम लगेगा। तो ये जो महत्वपूर्ण बात यह कि ये, ये बहुत मुश्किल काम है, थका देने वाला मानसिक और शारीरिक रूप से। अगर आप मानसिक रूप से कमज़ोर नहीं तो आप टूट जाएंगे। सीनियर्स की आपको, आपको डांट पड़ रही तो आप कहेंगे मेरे पिताजी ने तो मुझे कभी डांटा नहीं, तो आपने कैसे डांट दिया? तो भाई साहब मत आइए। जब आप अंदर से मजबूत हैं, जब आप बदलना चाहते हैं अपने आप को, हाँ, गलतियों से सीख लेते हैं और बहुत इमोशनल नहीं हो जाते हैं किसी ने कुछ कह दिया, तब आप सीख पाएंगे, तब आप आगे बढ़ पाएंगे।
कुछ करना चाहते समाज के प्रति अगर कुछ, हाँ। लेकिन डॉक्टर साहब माफ़ करिएगा, मेरा कहना चाहिए आज के दिन में मैं जितना देख रहा हूँ, जो कंटेंट आता है आज सिर्फ इमोशंस ज़्यादा बेचा जा रहा है। जो पहले जो एक जो जो संवाददाता का जो काम होता था, तो आज वो संवाद खत्म हो रहा है, वो पत्रकारिता खत्म हो रही है। कहीं ना कहीं इमोशंस बेचे जाते हैं, इमोशंस खरीदे जाते हैं। उस दौरान में अगर ये बच्चे अगर यूट्यूब पे जाकर अगर इस प्रकार का अगर कुछ एक प्रचलन का माध्यम बन जाते हैं तो उसमें गलत क्या है फिर?
नहीं, आ, आपकी बात सही है कि इमोशंस बेचे जा रहे हैं, इमोशंस हमेशा से बेचे जा रहे थे। पत्रकारिता मेरे हिसाब से, मैं इस, इस कथन से सहमत नहीं हूँ कि ख़त्म हुई है। हम अब पत्रकारिता करना नहीं चाहते हैं और इसका एक बड़ा कारण है इंटरनेट। इंटरनेट ने क्या किया कि चीज़ों को बहुत आसान बना दिया है। तो उसमें क्या होता है कि बस गूगल कर लो, कुछ कोई पुराना मिल जाएगा। पहले किसी स्टोरी पर मेहनत करने के लिए आपको फील्ड में जाना पड़ता था, लाइब्रेरी में जाना पड़ता था, दो पढ़ना पड़ता था, लोगों से बात करनी पड़ती थी।
पढ़ना पड़ता था, पूछना पड़ता था। जी।
अब क्या है कि चीज़ें बहुत सतही लेवल पर पहुंच गई। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है कि जीवन की समस्याओं को, बारीकियों को, विरोधाभास को हम दो दूनी चार की तरीके से समझ लेना चाहते हैं। तो जीवन हमेशा स्याह सफ़ेद नहीं होता है, कुछ ग्रे एरियाज भी होते हैं। उन ग्रे एरियाज को समझने के लिए आपको वक्त चाहिए, किताबों का साथ चाहिए, अपने सीनियर्स के अनुभव साझा करने की, की जिज्ञासा चाहिए, तब जाकर के आप समझ पाते हैं। तो ये सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है और इसमें एक सोशल मीडिया का बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि इसीलिए देखिए सोशल मीडिया की बहसें किसी मुकाम पर नहीं पहुंचती। वहां लगता है हर इंसान को कि वो सबसे बड़ा विद्वान है और वो पब्लिकली ह्यूमिलिएट नहीं होना चाहता, इसलिए वो गलत बात पर भी अड़ा रहता है। तो ये, ये जो चीज़ें हैं, विद्वता तो इसमें है कि अगर आपने अपने आप को अपडेट किया तो आपने अपग्रेड भी किया और मान लिया कि हाँ भाई ये बात मुझे नहीं पता थी। हर चीज़ सबको सब कुछ पता हो ये ज़रूरी नहीं है, पर सोशल मीडिया ने क्या किया कि नहीं नहीं जो हम कह रहे हैं तथ्य, कथ्य और सत्य में जो अंतर रहा करता था वो अंतर खत्म होता चला जा रहा है। जो राय है उसे कथ्य मान लिया जा रहा है, तो उसमें पत्रकारिता भी उसका शिकार हो रही
सही बात है। तो फिर डॉक्टर साहब फिर वही सवाल आता है कि फिर जो कोर्सेज हो गई उन कोर्सेज का फिर महत्व क्या रह जाएगा? आज के दिन में हर कोई जो है वो पत्रकार है, हर कोई एक यूट्यूब चैनल खोल लेता है, कोई भी बोलने उतर आता है। तो फिर फिर बात होती है कि फिर इम्पोर्टेंस क्या रह गया? Bachelors in journalism and mass comm, ये जो कोर्सेज बनाई गई, लोग इस पर मेहनत करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, पीएचडी कोर्सेज इस पर से हो रही हैं, तो फिर उसका महत्व क्या रह जाएगा?
है। देखिए, महत्व है। पहली चीज़ तो भारत में जो पत्रकारिता शिक्षा है वो एक विडंबना का शिकार है। पत्रकारिता शिक्षा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के दिशा निर्देशन में चलती है और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग चाहता है कि जो छात्र पढ़ने आ रहे हैं वो रिसर्चर बने। जो बच्चा पढ़ने आता है वो प्रोफेशनल बनने आता है, वो एक बड़ा गैप है। दूसरी चीज़ ये है कि जिस तेजी से तकनीक
तो रिसर्चर प्रोफेशनल नहीं हो सकता।
रिसर्चर, अब अब आप ये बताइए कि जैसे कि आपका जो वीडियो एडिटिंग जो जान रहा है, वीडियो एडिटिंग जान रहा है, अब उसे कहा जाए कि भाई आपको इस टॉपिक पर रिसर्च करके आओ, वो तो तकनीक जानता है, डायरेक्टर ने जो कहा ये काटो, ये ये जोड़ो, ये ट्रांजिशन लगाओ, उसने वो लगा दिया। अब प्रोफेशनल बनने आया है तो आपको कुछ छोटे-मोटे स्टूडियो की ज़रूरत होगी, कुछ इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगी। रिसर्चर के लिए इस तरीके की चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी। तो जो उच्च शिक्षा में जो निवेश है पत्रकारिता शिक्षा में जितना किया जाना चाहिए सरकारी विश्वविद्यालयों में, उतना सरकार की तरफ से नहीं हो रहा है। तीसरा जो सबसे बड़ा कारण है कि जितनी तेज़ी से तकनीक बदल रही, जितनी तेज़ी से संसाधन बदल रहे हैं, उतनी तेज़ी से विश्वविद्यालयों के जो स्टूडियोज़ हैं वो नहीं बदल रहे हैं। तो ये एक बड़ा कारण है क्योंकि सरकारी तंत्र की अपनी एक सीमाएं होती हैं और उसके हिसाब से वो काम होता है। तो अब अगर आपको रिसर्चर बनना है, जब हम क्लास में जाते हैं तो हम ये कहते हैं कि कैमरा चलाने ना उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, कैमरा नहीं, कैमरे के पीछे की आंख महत्वपूर्ण होती है। तो अब अब उसके लिए हम आपको ज़हनी तौर पर तैयार कर रहे हैं। जैसे आप ये देखें कि हमारे यहाँ शादी ब्याह में बहुत सारे कैसेट बनते थे और सीडीज़ बनते थे। अब उसके बाद बहुत सारे लोग pre wedding pre wedding shoot, post wedding. अब क्या है कि अब अगर आज की शादियों के वीडियोस देखें आप तो उनमें एक नैरेटिव दिखने लग गया, अब स्टोरी मिलने लग गई।
हाँ, स्टोरी मिलेगी आपको जी,
पर अगर आप 90 या 2000 के दशक तक देखें तो उन्होंने कमल में से एक फोटो निकाल दी, वो इधर से निकाल दी। कैमरा का काम दोनों कर रहे हैं, पर अगर आपने पत्रकारिता की पढ़ाई की है तो जब आप कैमरा उठाएंगे तो आपके पास एक विजन होगा। आप रूटीन काम नहीं करेंगे, कुछ आप आउट ऑफ द बॉक्स सोचेंगे। जैसे गालिब साहब कह रहे थे कि हैं दुनिया में और भी सुखनवर बहुत अच्छे, बहुत सारे लोग हैं जो लिख रहे हैं, कह रहे हैं, लेकिन गालिब का अंदाजे बयां और है। तो जो पढ़ाई लिखाई है, जो ज़हनी तौर पर आपको एक नज़रिया मिलता है, हाँ, वो तकनीक नहीं दे सकती।
वो आपको फेस इन द क्राउड बनाएगा। सही बात है।
रिमोट तो आप कभी भी चलाना सीख जाएंगे, लेकिन उस रिमोट से आप क्या देखेंगे या क्या दिखाएंगे, इसके लिए इन, इन कोर्सेज की, इन पाठ्यक्रमों की जरूरत होती
चलिए डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात मानता हूँ, अब एक अहम सवाल, ये भी बात सही है कि आपने सिग्निफिकेंस बता दिया कि भाई कोर्सेज के सिग्निफिकेंस हैं, मान लिया इतने सारे कोर्सेज हैं, तमाम विश्वविद्यालयों में ये रन कर रही हैं, जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं उसके लिए प्राइवेट स्कूल्स भी हैं जहाँ पे रन कर रही हैं, प्राइवेट कॉलेजेस में चल रही हैं, डिग्री कॉलेजेस में रन कर रही हैं। बच्चे इतने निकल रहे हैं, क्या वाकई इनके लिए उतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं? आज हर दूसरे दिन चार चैनल बंद होते हैं, दो खुलते भी हैं ऑफ कोर्स, लेकिन शुरुआत तो वहीं फिर वही यूट्यूब वाले में से होता है, तो फिर अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ हैं?
आपके सवाल का थोड़ा सा सीधा थोड़ा सा टेढ़ा जवाब है मेरे पास। अपॉर्चुनिटीज़ हैं भी और अपॉर्चुनिटीज़ नहीं भी हैं। अपॉर्चुनिटीज़ ये हैं कि जितने सारे चैनल खुल रहे हैं तो उस हिसाब से जो हमारा एक एक न्यूनतम आय जो चाहिए होती है, इनकम चाहिए होती है, उतना वो चैनल नहीं दे पा रहे हैं। तो लोगों का मोह भंग बहुत जल्दी हो जा रहा है कि यार हमने इतना पढ़ा लिखा और अगर हमें यही करना है तो हम कुछ और काम कर लेते हैं, तो वो स्विच ओवर ज़्यादा हो रहा है। लेकिन वहीं इंटरनेट आपको एन नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के आए। यूट्यूब का जो मोनेटाइजेशन प्रोग्राम है या क्रिएट योर ओन स्टोरी जो इनको इन्होंने नई सीरीज शुरू करी है जिसमें आप अपनी कहानी बताएं और फिर उसे यूट्यूब प्रमोट करेगा। तो अब एक तरफ ओटीटी है और एक तरफ यूट्यूब है, मतलब आपको किसी के आगे चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको लगता है कि आप कुछ कहना जानते हैं और आप एक नए तरीके से कुछ कह रहे हैं तो आप आप अपना यूट्यूब चैनल बनाएं या आप ओटीटी प्लेटफॉर्म से कोलैबोरेट करें और आप देखते ही देखते छा जाएं दुनिया पे। और यहाँ पर किसी तरीके का कोई ऐसा मामला नहीं है, काफ़ी ट्रांसपेरेंसी है, किसी तरीके का कोई भ्रष्टाचार नहीं है। आप जितना मेहनत करेंगे, जितना आपका फाइनेंशियल कंपनसेशन बनेगा वो आपको मिलेगा। और भारत इसका आने वाले वर्षों में अगुआ बनने वाला है। गूगल और यूट्यूब को हमारे टैलेंट की ज़रूरत है और वहाँ पर इन कोर्सेज से जो पढ़े लिखे छात्र हैं उनकी भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है कि वो नौकर बनने की बजाय एंटरप्रेन्योर बने, खुद का काम शुरू करें। तो जो जो आप कह रहे थे कि जो पत्रकारिता उस हिसाब से नहीं हो रही है, वो पत्रकारिता भी बदलेगी और देश भी बदलेगा।
तो डॉक्टर साहब, ये अब आप जो बात कह रहे हैं उस हिसाब से देखा जाए तो आपने सोशल मीडिया पर आपने बहुत ज़्यादा ध्यान केंद्रित किया और आपने कहा कि ये एक अच्छा खासा प्लेटफॉर्म देता है बच्चों को कि जो आज के दिन में चैनल में काम नहीं अगर पा पा रहे हैं तो कम से कम अपने से एक एंटरप्रेन्योर बन के वो अपना एक कार्यक्रम ला सकते हैं, अपनी बात को सामने रख सकते हैं, चाहे वो ओटीटी के माध्यम से हो, सोशल मीडिया के माध्यम से हो, यूट्यूब हो, कुछ भी हो। फिर बात वहीं पे आती है कि कहीं ना कहीं यही सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा कर देता है फिर न्यूज़ चैनल्स के लिए। तो फिर जो न्यूज़ चैनल्स जो ख़त्म हो रही है बहुत तेज़ी से, कहीं ना कहीं उनकी उसकी वजह यह भी रही कि लोग आज यूट्यूब पर चीज़ें ज़्यादा देख लेते हैं। तो फिर कहा जाता है फिर ऑन एयर होने की क्या ज़रूरत है, ऑन एयर होने के बहुत सारे खर्चे हैं साहब।
तो फिर ये यूट्यूब वर्सेस या ओटीटी वर्सेस या सोशल मीडिया वर्सेस जो सैटेलाइट वर्जन था, इसमें नहीं आपको कोई आपको दिखाई दे रहा है कि एक कंपटीशन खड़ा हो रहा है और इसका एक नेगेटिव असर कहीं ना कहीं इंडस्ट्री पर आ रहा है?
इंडस्ट्री पर देखिए तकनीक लगातार बदलती रहती है और भविष्य जो है वो इंटरनेट का ही है। टेलीविज़न चैनल और अखबार कोरोना काल ने उसमें गति बहुत तेज़ कर दी क्योंकि तकनीक जीवन के हर क्षेत्र में एक झटके में आ गई हमारे जीवन में और हम लोग उससे परिचित भी हो गए।
सही बात है,
पहले हम लोग भागते थे कि अरे छोड़ो अभी इसमें क्या ज़रूरत है, लेकिन कोरोना ने ऑनलाइन हमें कर दिया, सारे सारे देश को एक एक घंटे में ऑनलाइन कर दिया। तो भारत में चैनलों का अब कोई वैसा भविष्य नहीं है, अगले दस साल में लगातार इसमें गिरावट आने वाली है जैसे जैसे इंटरनेट का पेनिट्रेशन बढ़ेगा।
आप डरा रहे हैं बच्चों को।
अ, नहीं, मैं बच्चों को डरा नहीं रहा, मैं बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ बता रहा हूँ कि अब आपको मतलब आप बहुत जल्दी अब उस हिसाब से आप अपनी तैयारी करें कि जो ये परंपरागत टेलीविज़न चैनल है इससे आप आगे देखें। जैसे कि अगर आप ये देखें कि हमारे सामने एक बानगी है, इंडिया टुडे ग्रुप का जो द लल्लन टॉप शुरू हुआ, तो उसने समाचारों की भाषा को, परिभाषा को एकदम से बदल दिया।
आज एक बहुत ग्रुप ने, बहुत बड़े ग्रुप ने उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट कर दिया है।
अ, हाँ, मतलब जब सौरभ द्विवेदी जी और इनकी टीम ने इस इसको शुरू किया और जब मैंने पहली बार देखा इसे 2014-15 में, तो मैंने कहा ये तो धमाका होने वाला है और अ, 2022 आ गया है और वो देखिए उन्होंने धमाका कर दिया। मतलब उनका आप यूट्यूब का प्लेटफॉर्म देखें, आप उनका वेबसाइट देखें, उनका आप ऐप देखें, हर जगह उन्होंने झंडे गाड़े। तो उन्होंने नब्ज पकड़ी कि लोग क्या चाह रहे हैं। तो उसी तरीके से आपको भी ये समझना होगा और एक रिसर्चर के तौर पर अपने आंख नाक कान खुले रखने होंगे कि वो एक सेट पैटर्न पर न्यूज़ देने और पाने का वक्त जा रहा है।
लेकिन माफ़ करिएगा डॉक्टर साहब, मैं बीच में टोक रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं ये नहीं लगता आपको कि जो है आज इस होड़ में हम लोग कहीं ना कहीं फेक न्यूज़ इसी वजह से बनना ही शुरू हो गई? यही वो कारण है, क्योंकि दोस्तों होता क्या है, जब हम सोशल मीडिया पे जाते हैं तो हमारे भी दिमाग में रहता है कि 50 लोग 50 तरीके की चीज़ें देख रहे हैं, एक ही न्यूज़ तमाम चैनल पे दिखाए जाते हैं, तो अपने आप को अलग करने के लिए लोग उसमें कुछ ज़्यादा डालने का जो एक मोह जो जाग उठता है, उसी से फेक न्यूज़ तैयार होता है।
अ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जब भी कोई नई चीज़ आती है तो अपने साथ चुनौती भी लाती है, अवसर भी लाती है और कुछ थ्रेट्स भी लाती है। तो लेकिन फेक न्यूज़ भारत में क्यों ज़्यादा फैल रही है, हमें इस विषय पर भी ध्यान देना होगा क्योंकि अभी भारत एक संक्रमण काल से गुजर रहा है। मैं और मेरा बेटा दोनों एक साथ फेसबुक और व्हाट्सएप चलाना सीख रहे हैं। अगर मेरे ज़माने में फेसबुक या व्हाट्सएप होता तो मैं अपने बेटे को बता पाता कि भाई अब तुम्हारा फेसबुक अकाउंट बन रहा है, तुम्हें ये करना है और तुम्हें ये नहीं करना है। या वो किसी प्रॉब्लम में फंसता फेसबुक पर या व्हाट्सएप पर तो पापा ये बताओ क्या करें इसमें, पापा को खुद ही नहीं पता है। तो ये जो संक्रमण काल है ये जब बीतेगा और एक पूरी पीढ़ी तकनीक के साथ आगे बढ़ जाएगी तो ये चीज़ें अपने आप कम होने लग जाएंगी। फेक न्यूज़ का जो मामला है वो इसलिए भी फैल रहा है क्योंकि भारत में डिजिटल लिटरेसी नहीं है। अभी तो हम लिटरेसी का भी हमें एक सफ़र तय करना है, लेकिन डिजिटल लिटरेसी भी नहीं है।
सर आप फेक न्यूज़ के एक्सपर्ट हैं सर, मैं उस माध्यम से जानना चाह रहा था कि क्योंकि बात ये नहीं है कि फेक न्यूज़ फैल कैसे रहा है, बात यह है कि फेक न्यूज़ को रोका कैसे जाए। फेक न्यूज़ क्या है? मेरा अपना एक परसेप्शन जिसको मैं घुमा फिरा के किसी भी तरीके से थोप दूं तो फेक न्यूज़ है, है कि नहीं?
जी।
तो मैं ये जानना चाहूंगा कि इसके ऊपर फिर रोक लगाने का भी तो कोई रास्ता होगा, उसका रोक लगाने का रास्ता आपको क्या दिख रहा है?
और इस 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 पर रोक लगाने का एक ही रास्ता है कि ऑडियंस को जागरूक बनना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं, क्योंकि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को आप कर्टेल नहीं कर सकते हैं, जो हमारा फंडामेंटल राइट है।
कंपटीशन भी तो है
जैसे कि सुबह आप उठते हैं तो आपको एक मैसेज मिलता है कि टमाटर के खाने से कैंसर होता है। अब वो एक जेपीजी इमेज किसी ने बनाई और उसने चिपका दी और वो आगे, तो हमने भी तुरंत लपक करके जो हम जिन चैनल्स को गालियाँ देते थे कि वो टीआरपी के चक्कर में उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, हम भी उन्हीं चैनल की तरीके से बन गए कि हम पचास ग्रुप के मेंबर हैं, चार ग्रुप में चिपका दिया। अगले दिन फिर हमें पता पड़ा कि नहीं, टमाटर के खाने से कैंसर नहीं होता है। तो अब क्या हो रहा है कि अब आप ये देखें कि मोटे तौर पर आज से दो या तीन साल पहले आज जब कोई व्हाट्सएप हमें मिलता है तो अब लोग थोड़ा थमने लग गए, अब वो स्पीड में कमी आई है कि नहीं इसको फॉरवर्ड कर दो, व्हाट्सएप पर आया। लेकिन अभी भारत एक बहुत बड़ा देश है, यहाँ इंटरनेट का विस्तार भी होना और लोगों को सीखना भी है, इसमें वक्त लगेगा। लेकिन हाँ, जागरूकता जो है वो है। लेकिन हाँ, ये अभी भी है कि जो ऑथेंटिसिटी न्यूज़ चैनल के पास है, हालांकि हर न्यूज़ चैनल, भारत का कोई ऐसा न्यूज़ चैनल नहीं बचा है जिसने फेक न्यूज़ ना चलाई हो, लेकिन लेकिन उसके बावजूद अब वो सतर्क हो गए हैं, अखबार वाले सतर्क हो गए हैं, तो स्थितियां थोड़ी सी बेहतर हो रही हैं।
ना चलाइए जी। सर मैं थोड़ा सा करेक्ट करूंगा क्योंकि हम लोग एक न्यूज़ चैनल पर जहां पे हम काम कर रहे हैं, मेरा एक मानना अपना है। मेरा ये मानना है कि देखिए एक अलग अलग होड़ है, एक लेवल है ऊपर का जो लेवल है जिसको क्रीमी लेयर कहते हैं, उस क्रीमी लेयर को अपना जो क्रीमीनेस है या जो जिसको कहते हैं ना कि वर्चस्व की जो लड़ाई होती है, उस वर्चस्व की लड़ाई को बनाए रखने के लिए और वर्चस्व बनाए रखने के लिए एक तो वहाँ पे फेक न्यूज़ क्रिएट होता है और दूसरा क्रिएट होता है सीधे सीधे आप आ जाइए तो व्हाट्सएप के लेवल पर, जिससे आपका जो है प्रचार बहुत जल्दी हो सकता है, फैलाव बहुत जल्दी हो सकता है। masscommunication का सबसे आ, कहना नहीं चाहिए गंदे तरीके से जिसका जो व्यवहार किया जाता है। आप देख लीजिए किसी भी दिन सुबह आप उठते हैं व्हाट्सएप खोल के देखिए, कुछ ना कुछ आपको मेडिकल का कुछ जुड़ा हुआ ऐसा चीज़ मिल जाएगा। साहब कोरोना वायरस के बारे में जो जो ज्ञान व्हाट्सएप ने दिया किसी डॉक्टर नहीं दे पाए थे। ऐसी ऐसी चीज़ बताई गई थी कि अगर प्याज को जो है बाएं नाक के साथ में रखे तो दाहिने नाक में कोरोना नहीं होगा। ऐसी ऐसी बातें हम लोगों ने सुनने को मिली थी। सर जो नीचे का तबका जिसने अभी हमारा जैसे मीडिया भी नया से शुरू हुआ है, नेचुरली कोशिश ये रहती है कि हम कितना ज़्यादा हम पहले तो मतलब साफ सुथरा रखें, कितना हम ओरिजिनल न्यूज़ आप तक पहुंचा सकें, ये तब तक रहता है। लड़ाई कहीं ना कहीं वर्चस्व पे जाके हो जाती है। लेकिन इन सारी चीज़ों के पीछे हम एक करियर की बात कर रहे थे।
कि masscommunication, यही बच्चे जो masscommunication पढ़ के निकलते हैं, क्या हम इनको आज ही से वो शिक्षा दे पाते हैं कि फेक न्यूज़ पर कंट्रोल लगे, एक ऑथेंटिक न्यूज़ पहुंचाने के लिए ये बच्चा कुछ अपने से कुछ नया ला सके? ऐसा नहीं लगता कि कुछ नया एजुकेशन पॉलिसी इसमें भी लाना चाहिए?
नहीं, जैसे कि मैं अगर लखनऊ विश्वविद्यालय की बात करूं और फेक न्यूज़ अगर आई तो एक नया करियर ऑप्शन भी आया है। अब भारत का हर अखबार, हर चैनल फैक्ट चेकर रख रहा है और उसमें ट्रेंड लोगों की ज़रूरत हो रही है।
राइट।
आ, आ, उनकी एक, एक पूरी फैक्ट चेकिंग की, हाँ, फैक्ट चेकिंग की एक विंग आ गई है।
हम्म, हम्म। फैक्ट चेकर, सही बात।
तो इसलिए ये, ये अवसर आया है, चुनौती मिली तो एक अवसर भी मिला। तो और लखनऊ विश्वविद्यालय के पत्रकारिता विभाग में पूरा पूरा फेक न्यूज़ पर एक, एक पेपर है, फैक्ट, फैक्ट चेकिंग का, कौन से टूल्स हैं, कौन सी टेक, टेक्निक्स हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं, तो वो चल रहा है।
जी, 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 बिल्कुल सही बात। अच्छा सर, अब आ, करियर के माध्यम पे पूछूं, बच्चे को क्या लगना चाहिए कि बहुत समय होता है कि बच्चा सोच तो लेता है कि मैं पत्रकार बन सकता हूं और वो कूद पड़ता है, कोर्स भी कर लेता है। एक समय पे क्या होता है जब उसको नौकरी सही नहीं मिल पाती या वो कुछ कर नहीं पाता तो उसको मायूसी होने लग जाती है। तो मासकॉम में करियर चूज करने से पहले बच्चे को अपने अंदर क्या ढूंढना चाहिए, वो कौन सा जील ढूंढना चाहिए, कैसे उसको लगे कि नहीं ये लाइन उसके लिए बिल्कुल सही है?
सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि वो अपने आप से पूछे या ये समझने की कोशिश करे कि क्या उसे चीज़ों को जानने की जिज्ञासा रहती है, मतलब वो हर चीज़ समझना चाहता है। आसमान का रंग नीला क्यों है, रोड पर जो डामर है वो काले कलर का ही क्यों होता है, पीले। जब इस तरीके से जब आप सवालों की तलाश में निकलेंगे तो जवाब भी मिलने लग जाएंगे। इससे क्या होगा कि आपका जो इंटेलेक्ट है वो जो नॉर्मल लोग हैं समाज के उनसे ऊपर हो जाएगा। तो, तो जो सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको जिज्ञासु होना चाहिए। उसके बाद है शब्दों से प्यार। क्या आपको लिखना पढ़ना दोनों पसंद है? जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कोई भी किताब पढ़ी हो उसमें नहीं कुछ ऐसी पन्ना पलट लिए, बैठ रहे हैं, देख रहे हैं, क्या कुछ नए शब्द, अब घृणा, कुंठा, क्षोभ, गुस्सा, इन सब, हाँ अच्छी अच्छी करते जाएं।
वोकैबुलरी अपनी अच्छी करते जाइए, बिल्कुल सही बात है।
तो अगर ये आ जाएगा, भारत में नौकरियों की अभी भी कमी नहीं है, मैं फिर ये कह रहा हूँ, लेकिन जितने भी मार्केट में जो, जो चैनल ऑनर्स हैं या अखबार वाले हैं, उन्हें उस हिसाब से लोग नहीं मिल रहे हैं।
क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है हमें, क्वालिटी पीपल नहीं मिल रहे हैं।
हाँ, मतलब masscommunication को एक गंभीर विषय की बजाय लोगों ने बड़ा हल्का बना दिया कि कुछ नहीं हो रहा है तो चलो मास कॉम कर लेते हैं। तो वो जो चीज़ है वो समस्या खराब कर रही है। नौकरियों की उतनी कमी नहीं है जितनी कि आपकी तैयारी में कमी।
तो कहीं ना कहीं क्वालिटी एजुकेशन को भी आप टारगेट कर रहे हैं कि क्वालिटी एजुकेशन भी कहीं ना कहीं हम लोग लैक कर रहे हैं।
क्वालिटी एजुकेशन हम लैक नहीं कर रहे हैं। आज की जो पीढ़ी है इंटरनेट के कारण वो हर चीज़ को दो मिनट में मैगी की तरीके से सब समझ लेना चाह रही है। वो करत करत अभ्यास से जड़मत हो सजान, रसरी आवत जा से सिल पर होत नसान। तो अभ्यास की कमी है और एक जो मामला है कि ऋतु आवे पर फल होएगा, मतलब जो हर चीज़ का एक समय होता है। आप ट्वेल्थ आपने पास किया और आपने अंडर ग्रेड पर journalism कर ली और आपने सोचा कि आप किसी बड़े पत्रकार के डैडी हो गए एकदम, अब आप अब आप ये कर लेंगे। तो सिर्फ तकनीक जान लेने से पत्रकारिता एवं जनसंचार नहीं आता है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। देखिए ना, उनका असर हमारी फिल्मों, हमारी फिल्में इन दिनों कितने कमाल की बन रही, छोटे कस्बों की कहानियाँ, नए नए विषय आ रहे हैं, क्योंकि ये छोटे शहरों से निकले लोग अब बड़े पर्दे पर जा रहे हैं। नब्बे के दशक तक जिस तरह की फिल्में हम लोग देखने का आदी रहे, अब देखिए कि कितनी वैरायटी मिल रही। तो पत्रकारिता में भी वो दौर आने वाला है, बस हमें दो चार साल का और इंतजार करना पड़ेगा।
सही बात है। अब मैं आखिरी में जस्ट इतना जानना चाहूँगा डॉक्टर साहब कि ये जो कोर्सेज हैं हमारे पास, इसमें सिर्फ हमारे पास अंडर ग्रेड और पीजी कोर्सेज तो हमारे पास यूनिवर्सिटी में उपलब्ध हैं, लेकिन हर कोई तो अब जो ग्रेजुएट कोर्सेज, सॉरी यहाँ पे शायद अंडर ग्रेड कोर्सेज नहीं है lucknowuniversity में, आपके पास सिर्फ और सिर्फ पीजी कोर्सेज हैं और मास्टर्स हैं एंड पीएचडी है शायद।
कैंपस जी।
तो सर अंडर ग्रेड कोर्सेज के लिए बच्चे कहाँ जाएं और डिप्लोमा कोर्सेज जो कर रहे हैं उनके लिए भी क्या अपॉर्चुनिटी बराबर का है?
देखिए, अपॉर्चुनिटी बराबर का है, लेकिन जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें कुछ बड़े बदलाव हुए हैं तो जो लोगों को नहीं पता है। अब जो आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्स है वो चार साल का हो गया है। अब मान लीजिए कि आपने बीए journalism में दाखिला लिया और आपने एक साल करने के बाद छोड़ दिया, तो वो आपका एक साल बर्बाद नहीं हुआ, आपको BA journalism and masscommunication में सर्टिफिकेट की डिग्री मिल जाएगी। दूसरे साल अगर आपने कर लिया और छोड़ दिया तो आपको डिप्लोमा की डिग्री मिल जाएगी। तीसरे साल अगर आपने कर लिया और छोड़ा तो आपको बीए journalism की डिग्री मिल जाएगी ग्रेजुएट की। आप चौथे साल जाते हैं तो आपको रिसर्च की डिग्री मिल जाएगी और एक साल का आप पीजी करेंगे तो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो अब जिस तरीके से जो सर्टिफिकेट और डिप्लोमा कोर्सेज का पुराना जो दायरा था वो अब बदल रहा है। तो मतलब अब क्या है कि मल्टी लेवल जो है वो एग्जिट है।
okay.
तो ये बड़ी बात है। तो मान लीजिए कि कोई बच्चा है, उसे लगा कि उसने एक साल कर लिया और उसके बाद उसके काम का हो गया मामला, उसे नौकरी मिल गई।
सर, तो सर्टिफिकेट कोर्सेज भी चल रहे हैं, क्या उनको भी जो मान्यता है वो उसी तरीके से प्राप्त होती है?
सर्टिफिकेट कोर्सेज यूनिवर्सिटी अपने लेवल पर शुरू करती है, लेकिन वो यूनिवर्सिटी कैंपस में ही चलते हैं। सर्टिफिकेट कोर्स का अफिलिएशन नहीं दिया जाता है कि हम किसी कॉलेज को नहीं दे देंगे कि आप अपना सर्टिफिकेट कोर्स चलाइए। लेकिन जब से एनईपी लागू हो गया है तब से अब तो ऑटोमेटिक अंडर ग्रेजुएट लेवल पर अगर आपने एक साल का कोई कोर्स किया और आप पास हो गए और उसके बाद आप आगे नहीं पढ़ना चाह रहे हैं तो आपको उस, उस कोर्स में सर्टिफिकेट की डिग्री मिल जाएगी।
तो सर, जो रूरल में जो बच्चे हैं उनके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या होता है?
रूरल में जो बच्चे हैं अब उनके पास जैसे संसाधन है, जैसे पत्रकारिता जैसा जो विषय है जो बहुत सारे संसाधनों का की डिमांड करता है, तो उन्हें शहरों की तरफ रुख करना पड़ेगा। लेकिन जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो ये कह रही है कि गांव के लेवल पर भी कॉलेजेस खोले जाएंगे और ये जो अफिलिएशन वाला सिस्टम है ये ख़त्म कर दिया जाएगा।
राइट।
मतलब ये कि हर कॉलेज को ऑटोनॉमी मिल जाएगी और वो अपने नाम का ब्रांड करें, हाँ, उससे मतलब नहीं कि वो किसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है।
अपने से वो चला कर, सही बात,
तो चूंकि अभी ये शुरू हो रहा है मामला, दो चार पाँच साल हमें इंतजार करना पड़ेगा, तो सिचुएशन काफ़ी बदलने वाली है।
बिल्कुल सही बात है।
सर, आपने अपने कीमती वक्त से इतना समय हमारे लिए निकाला, हमारे दर्शकों को, बच्चों को इतनी सारी ज्ञान की बातें बताई। journalism और masscommunication के बारे में इससे अच्छा डिस्क्रिप्शन शायद ही कोई दे सकता था। आपका बहुत बहुत आभार। आप इसी तरीके से जो है बच्चों में ज्ञान फैलाते जाएं, हमारी यही उम्मीद है, हमारी यही आशा है। Over to you Shimul.
Thank you Shubhankar ji. तो स्टूडेंट्स, आज आप लोगों ने जाना कि किसी भी मैसेज को अगर किसी भी माध्यम से हम मासेस तक पहुंचाते हैं तो उसी को mass communication कोर्स कहलाता है। और आज हम लोगों ने देखा कि कैसे विभिन्न प्रकार के journalism and mass communication courses आज आप as a career option choose कर सकते हैं। तो जी हाँ, मैं बता देती हूँ, prime TV news चैनल और careerCouch द्वारा हम लोग लाए हैं आपके लिए certification courses on journalism and mass communication. तो इन कोर्सेज के लिए ज़्यादा जानने के लिए आप हमारे नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पे हम पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए देखते रहिए careerCouchwithshubhankar। Thank you.